वबरकातुहू। हेलो व्यूवर्स, आज की हमारी रेसिपी है Hyderabad के मशहूर नवाबी बिस्किट। इसका नाम है Osmania Biscuits. तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। ये रेसिपी देखने से पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर हम लेंगे दो कप मैदा। यहाँ पर हम लेंगे one teaspoon baking powder, half teaspoon नमक और एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर बेकिंग सोडा लेंगे। यहाँ पर हम लेंगे 50 ग्राम मिल्क पाउडर, 100 ग्राम शुगर पाउडर। बेकिंग ट्रे में हमने थोड़ा सा तेल लगाकर उसमें हम मैदा ऐड कर लिया है और इसे हम स्प्रेड कर लेंगे। यहाँ पर हम ऐड करेंगे बटर। 100 ग्राम हमने यहाँ पर बटर लिया है। आधा कप हम इसमें घी ऐड करेंगे। घी को हमने मेल्ट कर लिया है। आधा चम्मच हम इसमें नमक ऐड करेंगे और शुगर पाउडर भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसे हम अच्छे से बीट कर लेंगे। कुछ इस तरह से हमें इसे बीट करना है। ये अच्छे से बीट होने के बाद हम इसमें मैदा ऐड करेंगे। इसे हमें अच्छे से बीट करना है ताकि इसमें हमने जो शुगर पाउडर ऐड किया है वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे मैदा। मैदे की जगह आप गेहूं का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं या दोनों हाफ हाफ कर कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे milk powder, baking soda, baking powder. अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम ऐड करेंगे एसेंस। आधा चम्मच हम यहाँ पर एसेंस ऐड करेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पर हमने लिया है वन कप मिल्क। इसे हम थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे और इसमें हम ऐड करके इसे मिक्स करते जाएंगे। कुछ इस तरह से हम इसे मिक्स कर लेंगे। इसे हमें आटे की डो की तरह नहीं बनाना है, बस इसे हम हल्का सा नीट कर लेंगे। कुछ इस तरह से ये मिक्सचर को हम इकट्ठा करेंगे। कुछ इस तरह से हल्के हाथों से इसे इकट्ठा करना है। कुछ इस तरह से हम इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। ये डो को हम बिस्किट का शेप देने के लिए इस तरह का एक ढक्कन लेकर इसे हम कट कर लेंगे। ये बिस्किट बहुत ही मज़ेदार बनते हैं। इसे आप चाय के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हैदराबादी रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स भी कीजिए। इंशाअल्लाह आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। Hyderabad के और भी रेसिपी हमारे चैनल पे अवेलेबल है, उसके वीडियो आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे लग रहे हैं। अब हम इसे ओवन में जलने भुनने के लिए रख देंगे। यहाँ पर हम थोड़ा सा दूध लेंगे, तीन से चार चम्मच। उसमें हम एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और बिस्किट के ऊपर कुछ इस तरह से हम इसे लगा लेंगे ब्रश की मदद से। ओवन को हम पहले प्री हीट करेंगे फाइव मिनट्स के लिए
और हीट हम रखेंगे 250 की। फाइव मिनट कंप्लीट हो चुके हैं प्री हीट के लिए। अब हम इसमें बिस्किट रख लेंगे और इसे हम बेक कर लेंगे। यहाँ पर बिस्किट तैयार हो चुके हैं। आप इसका रिज़ल्ट देख सकते हैं, बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट आया है। इंशाअल्लाह आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। हमारे चैनल को ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स भी कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़।